Hello everyone, welcome to Legal with Ridhi. आज हम डिस्कस करेंगे ऐसे दो मेन जजेस को जिन्होंने इंडिया की हिस्ट्री में अपने रिमार्केबल नाम, अपने रिमार्केबल वर्क से अपने गोल्डन पेज पे अपना नाम लिख दिया है। जी इनको जानना आपके हर घर में जानना बहुत जरूरी है। ये दो लोग इंडिया के लोगों के लिए इतना खड़े रहे कि उनके HumanRights, उनकी फ्रीडम, उनकी लिबर्टी, उनकी आजादी के लिए इतना काम किया, या फिर ये कहूँ कि लोगों के साथ एक बहुत बुरे वक्त में भी उन्होंने साथ दिया है। तो इन्हें प्लीज थोड़ा टाइम निकाल के जरूर जानिए। ये पहले हैं हमारे जस्टिस PN Bhagwati, जिन्हें फादर ऑफ PIL कहा जाता है, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसके थ्रू कोई भी व्यक्ति अगर पब्लिक इंटरेस्ट में है तो वो supreme court को अप्रोच कर सकता है। और इसी के थ्रू ऐसे कई सारे केसेस हुए हैं, जैसे कि मैं कहूँ विशाखा का केस, जिसमें supreme court ने सेक्सुअल हैरेसमेंट एक वर्क प्लेस से रिलेटेड गाइडलाइंस दी थी पहली बार, और इंडिया में ऐसा कोई एक्ट पहले नहीं था, उन्होंने दिया था। तो वो भी विशाखा जो था वह NGO था जिसने PIL file की थी। ऐसा ही एक और केस था हमारा एसिड के वक्त लक्ष्मी का ने जो इस पे एक मूवी भी है, उसमें जब एसिड को रोकने के लिए, एसिड को बिकने से रोकने के लिए PIL file की थी। तो ये PIL से इंडिया में काफी चेंजेस आए हैं, इंडिया के लॉज में चेंजेस आए हैं। तो ये इंस्ट्रूमेंट को इंट्रोड्यूस किया था हमारे जस्टिस PN Bhagwati ने, जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी रहे हैं। और ऐसे काफी सारे रिमार्केबल वर्क किए हैं इनने, जिन्हें इन्होंने रूल ऑफ लॉ पे वर्क किया है और रूल ऑफ लॉ इवन हमारी आजादी, हमारी लिबर्टी और हमारे संविधान को आगे रखने के लिए काम किया है। Bachan Singh versus state of Punjab का एक फेमस केस जिसमें रेयरेस्ट ऑफ रेयर डॉक्ट्रिन दिया गया था डेथ पेनल्टी के लिए, मतलब फांसी की सजा रेयर ऑफ रेयर केसेस में की गई थी, ये कहा गया था। उसमें जस्टिस PN Bhagwati ने कहा था कि कभी कानून फांसी की सजा नहीं देता, एक इंसान ही इंसान को मार रहा होता है, और सबसे वर्स्ट डेथ है ये क्योंकि इसमें सोसाइटी कंसेंट करती है। इसके बाद आगे बढ़ते हुए हमारे दूसरे बहुत फेमस जज और सबसे सराहनीय व्यक्ति मैं कहूं तो वो है जस्टिस HR Khanna. एक वो इंसान जिन्होंने इमरजेंसी के टाइम, जो कि हमारा ब्लैक टाइम माना जाता है, इतना तानाशाही का रूल चल रहा था, लोगों को जेल में अंदर डाला जा रहा था बिना उन्हें कारण बताए, और ऐसे वक्त में बहुत सारे habeas कॉर्पस की रिट आ रही थी, और उसके बाद supreme court वो मामला जाता है और सबसे इनफेमस जजमेंट, मतलब सबसे बुरा मानने वाला जजमेंट, एक ब्लैक जजमेंट जिसे कहते हैं हम, ADM Jabalpur versus Shivkant Shukla का केस, जिसमें ये कहा गया कि इंसानों के मौलिक अधिकार सारे उनसे छीन लिए जाएंगे अगर इमरजेंसी का वक्त होगा, मतलब people will have no fundamental rights during the national emergency. और इसमें 4:1 मेजोरिटी से ये कहा गया। तो वो जो एक जज थे ना जिन्होंने डिसेंटिंग ओपिनियन का दिया था, वो थे जस्टिस HR Khanna. ये ऐसे इंसान थे जिन्होंने अपनी किताब में ये मेंशन कर रखा है कि उन्होंने उनकी वाइफ और उनकी सिस्टर के साथ बैठे वक्त इस जजमेंट को देने के पहले उनके सिस्टर से यही कह रहे थे कि ये जजमेंट मुझसे मेरी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की कुर्सी लेने वाला है। और उसके बाद इनको ना चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ना बनाते हुए इनके जूनियर को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया जाता है। और हमेशा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया एक सीनियर जज को बनाया जाता है और इनको नहीं बनाया जाता, क्योंकि ये गवर्नमेंट के खिलाफ गए थे उस वक्त। और ऐसे जज जिन्होंने लोगों का साथ दिया, उनकी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की कुर्सी को छोड़कर ये जानते हुए, उस जज को तो सैल्यूट बनता है। और इसके बाद ऐसे कई सारे केसेस हुए हैं जिसमें ऐसे कई सारे केस न्यूयॉर्क टाइम्स में भी इनको सराहा गया और ये भी कहा गया कि कभी इंडिया अगर उसके आजादी के 18 साल को प्राउड देखती है तो वो इनकी मूर्ति बनाकर supreme court में जरूर लगवाएगी। जी, इनकी मूर्ति तो supreme court में नहीं है, लेकिन कोर्ट नंबर 2 में इनका पोर्ट्रेट जरूर लगा हुआ है। तो जस्टिस HR Khanna एक ऐसे जज है जिन्हें काफी लोग आप तारीफ करते हैं और इन्हें हमेशा याद करा जाता है। एक ऐसे जज जिन्होंने देश का साथ और लोगों का साथ काले वक्त में नहीं छोड़ा। और उन्होंने ये भी कहा था कि मेरा जमीर, मेरा सोल मुझे इजाजत नहीं देता कि आज जब सबसे ज्यादा लोगों को जरूरत है मेरे जजमेंट, इस जजमेंट की, तब मैं उनका साथ छोड़ दूं और अपने बारे में सोचूं। तो बस ये वो दो जजेस हैं जिन्होंने आप लोगों का साथ उस वक्त नहीं छोड़ा जब आप लोग सबसे ब्लैक टाइम में चल रहे थे। डेमोक्रेसी हमेशा ब्लैक टाइम में आ सकती है। डॉक्टर BR Ambedkar ने कहा था कि इम्प्लीमेंटेशन संविधान का कैसा होगा इस बात पर निर्भर करता है कि संविधान कैसा होगा। संविधान कितनी भी अच्छी किताब क्यों ना हो जाए, अगर उसका लागू होना उसका अच्छा नहीं हुआ, उसको लागू अच्छे से नहीं किया गया, तो वो जो सपना उन्होंने देखा था वो पूरा होगा ही नहीं। संविधान की उस असेंबली के बारे में जानिए और उसके सपने के बारे में जानिए, और ऐसे लोग जिन्होंने लोगों के सपने और वैल्यूज और ड्रीम्स को आगे रखा है, उनके फ्रीडम और लिबर्टी को आगे रखा है, उनका सैल्यूट है। और आप लोगों से निवेदन है कि रूल ऑफ लॉ को हल्के में ना लीजिए। Rule of law, law and कानून का जो प्रोसेस है ना, उसे अगर हम सपोर्ट करेंगे तो ही वो जनरेशन में सरवाइव करेगा। और अगर हम उसे सपोर्ट करना छोड़ दिए तो अगेन हम एक ऐसे टाइम में वापस से जाएंगे जहां पे हम डेमोक्रेसी की डिक्टेटरशिप को देखेंगे, मतलब तानाशाही का दौर देखेंगे। Thank you.